हाय फ्रेंड्स, आज लेकर आई हूँ आपके लिए गाजर के हलवे की रेसिपी। गाजर का हलवा बनाते समय आपको किस टाइप की गाजर चाहिए रहती है, क्या कुछ ध्यान रखना चाहिए जिससे कि आपका गाजर का हलवा एकदम दानेदार शादियों और मार्केट जैसा बने, ये सारी डिटेल्स आज मैंने आपके साथ इस वीडियो में शेयर की हैं। वीडियो एकदम लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। Platter Of Taste में आप सभी का स्वागत है। गाजर का हलवा बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ली है एक किलो गाजर। गाजर आपको इस तरीके से मोटी वाली चाहिए है, इससे कसने में आसानी रहती है। प्लस इनका कलर जो है वो रेड होना चाहिए, इससे आपका हलवा एकदम लाल बनता है।
तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने ये गाजर ले ली है और इसके जो दोनों एंड पोर्शन है इसे हमें कट कर लेना है। तो सबसे पहले इसके जो नीचे वाला पोर्शन है इसे काट लेते हैं और इसके बाद ये जो सिरा है इसका उसे भी हम काट लेंगे।
और इसके बाद पीलर की मदद से इसको अच्छे से हम छील लेंगे। गाजर को मैं ऑलरेडी वॉश कर चुकी हूँ, धो चुकी हूँ, सारी इसकी मिट्टी वगैरह मैंने पहले ही निकाल दी है, वो स्टेप मैंने यहाँ पर आपको शो नहीं किया है। पर आपको छीलने से पहले गाजर को धो लेना है। ये देखिए गाजर अब छिल चुकी है। अब इसे हम कस लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक बर्तन ले लिया है और इसके ऊपर मैं रख रही हूँ ग्रेडर। नीचे साइड से पतला ग्रेड होगा और ऊपर साइड से मोटा, तो हम ऊपर साइड से ही इसे कसने वाले हैं। थोड़ा टायरिंग है ये सब, पर आप देख सकते हैं एंड रिजल्ट कितना बढ़िया आएगा। तो इसी तरीके से सारी गाजरों को हम कस कर इसके अंदर डाल देंगे। तो ये देखिए सारी की सारी गाजर जो है वो कस गई है और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया मोटे मोटे इसके दाने आए हैं, लंबे लंबे। आप चाहें तो इसे फ्रिज में रख सकते हैं और नेक्स्ट डे हलवा बना सकते हैं, क्योंकि मैं यही करने वाली हूँ। तो अब नेक्स्ट डे हो चुका है, गैस अब मैंने ऑन कर ली है और इसके ऊपर कढ़ाई रख ली है। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थ्री फोर्थ कप घी, देसी घी तीन चौथाई कप मैंने इसमें ऐड कर दिया है। घी को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। गाजर जो है मैंने उसी कंटेनर में ढक के फ्रिज में रख दी थी और अब आप देख सकते हो घी मेल्ट हो गया है और ये देखिए गाजर भी वैसी की वैसी ही है, करीब बारह घंटे अब हो चुके हैं, तब भी कोई फ़र्क नहीं आया है। मैंने कोई एयर टाइट कंटेनर में से नहीं रखा है, डायरेक्टली उसी बर्तन में मैंने सिर्फ एक प्लेट से ढककर इसे रख दिया था। तो अब इन गाजर को अच्छे से घी के साथ मिक्स कर लेंगे।
ताकि हर जगह घी अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। और अब लो फ्लेम पर धीमी आंच पर इसे ढक कर हम पकने देंगे। और जब तक ये गाजर पक रही है, साइड बाय साइड मैं यहाँ पर बाकी की तैयारी कर लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने गैस ऑन कर दी है और इस पर एक कढ़ाई रख लेते हैं, दूसरी छोटी सी।
और इस कढ़ाई में अब हम ऐड करने जा रहे हैं ड्राई फ्रूट्स यानी कि मेवे। आप कोई से भी ड्राई फ्रूट्स अपने पसंद के ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने काजू लिया है, बादाम लिया है, पिस्ता लिया है, किशमिश भी हम डालेंगे पर मैं उसे ड्राई रोस्ट नहीं कर रही हूँ। लगातार चलाते हुए एक से डेढ़ मिनट के लिए हमें भूनना है। इससे जो ड्राई फ्रूट्स हैं उसमें बहुत ही बढ़िया क्रंची फ्लेवर आ जाता है। तो एक से डेढ़ मिनट हो गया है, इसे निकाल लेते हैं। गैस मैंने अब ऑफ़ कर दी है। तो ये ड्राई फ्रूट्स जो हैं ड्राई रोस्ट हो गए हैं। आप देख सकते हैं हल्का सा कलर भी इनका चेंज हो गया है। अब इन्हें रख देते हैं साइड में। और अब ये मैंने मावा ले लिया है, करीब 200 ग्राम मावा है, घर का बना है। इसको अब हम भून लेते हैं। वापस से मैंने गैस ऑन कर दी है और सेम कढ़ाई में अब हम ये मावा जो है वो भून लेते हैं। लगातार चलाते हुए हमें इसे भूनना है। मावा घर पर बनाना बहुत ही आसान है। आपको सिर्फ करना क्या है, दूध लेना है
और उसे लो फ्लेम पर रिड्यूस करना है। पहले ओकेजनली स्टर करना है और फिर लास्ट में लगातार चलाना है। और साथ साथ हमको अभी फ़िलहाल यहाँ पर गाजर पे भी ध्यान देना है और इसे बीच बीच में हम चलाते रहेंगे, नहीं तो ये नीचे से जल सकती है। तो नीचे की गाजर ऊपर ले जाइए, ऊपर की गाजर को नीचे कर दीजिए। लगभग हर सात से आठ मिनट में आपको गाजर को चलाना पड़ेगा। तो अब गाजर यहाँ पर मैंने मिक्स कर दी है, नीचे के ऊपर, ऊपर के नीचे। अब इसे वापस से ढक कर लो फ्लेम पर पकने देते हैं और यहाँ पर अपना मावा जो है वो हम भून लेते हैं। लगातार चलाते रहिएगा, नहीं तो मावा भी नीचे से जल सकता है। तो आप देख सकते हो अब ये हल्का सा सॉफ्ट हो गया है, लिक्विड से फॉर्म में आ गया है। इसे हमें तब तक भूनना है जब तक कि इसमें से साइड से घी ना निकलने लगे। तो लगभग पाँच से सात मिनट हो गए हैं, लो फ्लेम पर मैं इसे भून रही हूँ लगातार और अब इसमें अच्छी सी खुशबू आने लगी है। आप देख सकते हो इसका कलर भी अब ब्राउनिश हो गया है और साइड से इसमें घी भी छोड़ दिया है। पर तो अब एक काम करते हैं, गैस को ऑफ़ कर देते हैं और इसको रख देते हैं साइड में। और गाजर को भी इधर हम चेक कर लेते हैं क्योंकि सात आठ मिनट हो चुके हैं हमको एक बार इसे चलाए हुए, तो वापस से इसको चला देते हैं, थोड़ा सा मिक्स कर देते हैं। और आप देख सकते हो गाजर काफ़ी रिड्यूस हो गई है अपने साइज़ में, जैसे जैसे ये पकती जाएगी वैसे वैसे ये श्रिंक होती जाएगी क्वांटिटी में। अब इसमें हम ऐड करेंगे आधा कप शक्कर। अगर आप शक्कर ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप थ्री फोर्थ कप भी ऐड कर सकते हैं। शक्कर को इसके साथ अच्छे से हम मिक्स कर देंगे और इसके बाद वापस से इसे ढक कर हम और सात आठ मिनट पकने देंगे लो फ्लेम पर ही। तो सात से आठ मिनट हो गए हैं, आप देख सकते हैं शक्कर ने अपना पानी रिलीज़ कर दिया है। आपको मैं थोड़ा पास से दिखाती हूँ, ये देखिए कितना सारा पानी इसमें से निकल कर बाहर आ चुका है। एक बार इसे वापस से मिक्स कर देते हैं और अब लगभग 25 मिनट हमको हो गए हैं इस गाजर को पकाते हुए। आप देख सकते हैं क्वांटिटी कितनी रिड्यूस हो गई है, कलर कितना बढ़िया आ गया है शक्कर डलने के बाद। अब इसमें हम डालते हैं एक चौथाई छोटी चम्मच इलायची पाउडर और इसके बाद हम ऐड करेंगे भुना हुआ मावा जो अभी हमने साइड में भून कर रखा था वो इसके अंदर अच्छी तरीके से मावे को गाजर के साथ हम मिलाएंगे, लम्प्स नहीं रहने चाहिए कहीं पर भी।
तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया टेक्सचर अब आ चुका है। अब हमें ये हलवा जो है वो ढकना नहीं है, बिना ढके ही इसे लो फ्लेम पर हमने पाँच से सात मिनट और पकने देना है।
पाँच से सात मिनट बाद हम इसमें ऐड करेंगे ये ड्राई फ्रूट्स। तो अब इसे मिक्स कर देते हैं और इस स्टेज पर हम गैस की आंच को तेज़ कर देंगे, यानी कि हाई फ्लेम पर हमको अब हलवे को पकाना है। लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो हलवा नीचे से लग सकता है। हल्का सा इसको जो भी इसमें मॉइस्चर है वो हमें सुखा लेना है। पाँच मिनट करीब हम इसे यूं ही चलाते हुए पकाएंगे। तो पाँच मिनट हो गए हैं, गैस की फ्लेम को मैंने ऑफ़ कर दिया है और आप करते हैं इस गर्मा गर्म हलवे को सर्व। हलवा बनाने में हमको यहाँ पर टोटल टाइम लगा है चालीस मिनट और आप देख सकते हैं एंड रिज़ल्ट तो बहुत ही बढ़िया आया है, एकदम मस्त वाली खुशबू आ रही है इसके अंदर से। और ये देखिए एकदम दानेदार हलवा हमारा बनकर तैयार हुआ है, है ना, एकदम शादी और पार्टी जैसा हलवा एकदम दानेदार बना है और घी भी आपका ऊपर तक तैर नहीं रहा है, पर इतना है कि gajar ka halwa सूखा सूखा नहीं लग रहा है। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी आज की अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरे Facebook पेज को फॉलो कीजिएगा। साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि नए वीडियोस आने पर आप नोटिफाइड हों।